Hello and welcome you all to our YouTube channel WeWill 2.0। आज है 19 मई और आज से रिलेटेड जितने भी करंट अफेयर्स हैं वो हम इस वीडियो में पढ़ेंगे। कुछ करंट अफेयर्स एमसीक्यू के फॉर्म में होंगे, कुछ वन लाइनर्स के फॉर्म में होंगे। तो ये वीडियो बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है, इस वीडियो को पूरा देखिएगा। और इस वीडियो में मैं आपसे कुछ क्वेश्चन भी पूछूंगा, उसका आंसर आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं। और मैं आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि आपको इस वीडियो की पीडीएफ भी मिल जाया करेगी, वो आपको टेलीग्राम पे मिलेगी इसी चैनल के नाम से। और आप हमको इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं we will underscore two point zero के नाम से। वहाँ पर आपको बहुत सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट्स मिल जाएंगे जो कि आप बिल्कुल मिस नहीं करना चाहेंगे, तो प्लीज़ जाके अभी फॉलो कर लीजिए। सो आपका टाइम वेस्ट ना करते हुए वीडियो को करते हैं शुरू और चलते हैं अपने फर्स्ट क्वेश्चन पे। So our first question is, Benjamin Netanyahu secured fifth term as prime minister of which country? Benjamin Netanyahu ने किस देश के प्रधानमंत्री के रूप में पांचवा कार्यकाल हासिल किया? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी, इजराइल। तो ये जो आपको इमेज में दिख रहे हैं ये है बेंजामिन नेतन्याहू। तो ये जो राइट में दिख रहे हैं वो कौन है? इसमें भी एक ट्विस्ट है कि बेंजामिन नेतन्याहू 18 महीने तक प्राइम मिनिस्टर रहेंगे और इस दौरान जो आपको ये राइट में दिख रहे हैं बेनी गैंट्ज इनका नाम है, ये रहेंगे डिफेंस मिनिस्टर। और वो 18 महीने पूरे होने के बाद बेंजामिन नेतन्याहू बन जाएंगे डिफेंस मिनिस्टर और ये बेनी गैंट्ज जो हैं वो बन जाएंगे प्राइम मिनिस्टर ऑफ इजराइल। तो जब इजराइल की बात हुई है तो इजराइल के बारे में भी कुछ जान लेते हैं। तो ये जो आपको इमेज में दिख रहा है ये है इजराइल, और ये कौन सा सी है ये आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। और ये रेड सी है, ये रेड सी रेड क्यों है ये भी आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। मैं अपने पिछले हर वीडियो में ये बता चुका हूँ जिस जिसमें भी रेड सी का नाम आया है, सो आपको बताना है। तो चलते हैं इसराइल के बारे में और कुछ जान लेते हैं। इसराइल की कैपिटल है जेरूसलेम, बट इंडिया इसराइल की कैपिटल मानता है तेल अवीव को, और वहीं पर इंडिया की एम्बेसी भी स्टेब्लिश है। और इसराइल की करेंसी है इजरायली शेकिल, और इंडिया इजरायली मिलिट्री इक्विपमेंट का लार्जेस्ट बायर है, और इसराइल सेकेंड लार्जेस्ट सप्लायर है डिफेंस सिस्टम का आफ्टर रशिया। रशिया के बाद सबसे ज़्यादा जो डिफेंस सिस्टम के इक्विपमेंट खरीदे जाते हैं वो इसराइल से खरीदे जाते हैं। सो चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे, and our next question is, HDFC Zubair Iqbal became new MD of which of the following bank? HDFC के जुबैर इकबाल निम्नलिखित में से किस बैंक के नए एमडी बने हैं? तो इसका करेक्ट आंसर है option C, Jammu and Kashmir. तो ये जो आपको इमेज में दिख रहे हैं ये है जुबैर इकबाल। तो इनसे पहले आर के छिब्बर सीएमडी थे, means chairman and managing director थे, बट अब वो चेयरमैन है और मैनेजिंग डायरेक्टर इनको चुन लिया गया है। तो जम्मू एंड कश्मीर की टैगलाइन है सर्विंग ऑफ एम्पावरमेंट, और इसके चेयरमैन जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं वो है आर के छिब्बर। जैसा कि आप जानते हैं आर्टिकल 370 के एबॉलिशमेंट के बाद जम्मू एंड कश्मीर को यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया था। वो बनी कब थी यूनियन टेरिटरी? तो उसकी डेट है 31 अक्टूबर 2019, और लद्दाख को भी इसी दिन यूनियन टेरिटरी घोषित कर दिया गया था, और दमन एंड द्वीप और दादर नागर हवेली को भी एक यूनियन टेरिटरी बना दिया गया है। तो इस समय भारत में 28 राज्य हैं और 8 यूनियन टेरिटरीज हैं।
तो जम्मू कश्मीर की बात हुई है तो जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं गिरीश चंद्र मुर्मू और यहाँ के फेमस नेशनल पार्क हैं Hemis national park, Kishtwar national park, Dachigam national park etcetera. So चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। Our next question is who has authored the book Wuhan Diary Dispatches from a Quarantined City? Wuhan Diary Dispatches from a Quarantined City पुस्तक किसने लिखी? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए फांग फांग। तो ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये है वुहान डायरी का कवर पेज, और जो ऑप्शन बी और सी में देख रहे हैं फाहिन्स और हुएनसांग, ये कौन है? तो ये आपको सीधे मिलेंगे एंशिएंट हिस्ट्री में। ये एक चाइनीज बुद्धिस्ट थे जो चंद्रगुप्त द्वितीय के राज्यकाल में भारत आए थे। और अब चलते हैं हुएनसांग पे। तो हुएनसांग भी चाइनीज बुद्धिस्ट थे जो कि हर्षवर्धन के कार्यकाल में भारत आए थे। सो अब चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे and our next question is which of the following state launched Charan Paduka as initiative for migrant labourers? तो निम्नलिखित में से किस राज्य ने प्रवासी मजदूरों के लिए चरण पादुका की शुरुआत की? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए मध्य प्रदेश। ये एक अलग तरीके का इनिशिएटिव है जिसमें जितने भी प्रवासी मजदूर उस स्टेट से पास करेंगे उनको जूते और चप्पल दी जाएंगे पहनने को। तो जब अब मध्य प्रदेश की बात हुई तो उसके बारे में भी कुछ जान लेते हैं। सो ये जो आप मैप में देख रहे हैं ये है मध्य प्रदेश। तो इसकी कैपिटल है भोपाल और यहाँ के सीएम है शिवराज सिंह चौहान, गवर्नर है लालजी टंडन और लोकसभा की सीटें हैं उनतीस। और यहाँ के फेमस नेशनल पार्क हैं Bandhavgarh national park, Kanha national park, Pench national park, Omkareshwar national park, Satpura national park etcetera. So चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे and our next question is NRAI has partnered with fintech startup DotPe to build its own tech platform. What R represent in NRAI? तो NRAI ने अपने स्वयं के तकनीकी प्लेटफॉर्म के निर्माण के लिए फिनटेक स्टार्टअप डॉट पे के साथ साझेदारी की। NRAI में आर क्या दर्शाता है? तो इसका करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी रेस्टोरेंट दर्शाता है। तो इसका फुल फॉर्म क्या है? वो है national restaurant association of India. तो ये जो आप इमेज में देख रहे हैं ये NRAI का लोगो है और इसके बारे में भी कुछ जान लेते हैं। तो NRAI के प्रेसिडेंट हैं रियाज अमलानी और फाउंड हुई थी ये उन्नीस सौ बयासी में। इसका हेडक्वार्टर है दिल्ली में और डॉट पे का हेडक्वार्टर है गुरुग्राम हरियाणा में। और इस पार्टनरशिप के अकॉर्डिंग डॉट पे डिलीवरी भी शुरू कर देगा फूड्स की, जो कि जोमेटो और स्विगी का बहुत बड़ा कॉम्पिटिटर होने वाला है। सो चलते हैं आज के वन लाइनर्स पर। तो आज का हमारा पहला वन लाइनर है कि ओपेक में ईरान के प्रतिनिधि होसेन कजमपुर अर्देबिली का निधन हो गया। तो ओपेक का फुल फॉर्म क्या है? तो ओपेक का फुल फॉर्म है organisation of petroleum exporting countries. इसमें तेरह मेंबर्स हैं अभी और इसका हेडक्वार्टर है वियना ऑस्ट्रिया में। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट वन लाइनर पर। तो आज का हमारा अगला वन लाइनर है defence testing infrastructure scheme approved by defence minister. तो हमारे डिफेंस मिनिस्टर कौन है? वो है राजनाथ सिंह। और इस स्कीम में डिफेंस मिनिस्टर ने चार सौ करोड़ रुपए का अप्रूवल दिया है। सो चलते हैं अपने नेक्स्ट वन लाइनर पर। NABARD sanctions rupees पंद्रह सौ crore for Punjab to ensure credit flow to farmers. तो पंजाब की कैपिटल है चंडीगढ़, पंजाब के सीएम है कैप्टन अमरिंदर सिंह।
और वहाँ के गवर्नर हैं वीपी बडनोर। तो चलते हैं अपने नेक्स्ट वन लाइनर पर। World hypertension day is observed globally on 17 मई। तो 17 मई को वर्ल्ड हाइपरटेंशन डे मनाया गया और 18 मई को मनाया गया इंटरनेशनल म्यूजियम डे। तो ये था आज का हमारा सेशन। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो में पूछे गए क्वेश्चंस का आंसर प्लीज़ कमेंट बॉक्स में कर दीजिएगा। सो मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye and thank you.